आज की क्लास वाकई अंग्रेजी बोलने का ब्रह्मास्त्र वाली क्लास होने वाली है। क्यों? क्योंकि आज के क्लास में मैं आपको कुछ ऐसे शब्द बताऊंगी जिनका इस्तेमाल आप कोई सा भी वाक्य बोल रहे हो, वाक्य भले प्रेजेंट में बोल रहे हो, फ्यूचर में बोल रहे हो, पास्ट के बारे में बात कर रहे हो, इनका इस्तेमाल आपको आ जाएगा। तो आप प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर तीनों में से कोई सा भी वाक्य बोल रहे हो, किसी भी टाइम किसी भी सिचुएशन का वाक्य बोल रहे हो, आप आराम से इनको इस्तेमाल करके वो वाक्यों को अंग्रेजी में बोल पाओगे। तो अंग्रेजी बोलने की सुपर टेक्निक चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले वर्तमान काल यानी कि प्रेजेंट वाले टाइम की। यानी कि जब भी आप प्रेजेंट के बारे में बात कर रहे हो, प्रेजेंट टेंस के बारे में बात कर रहे हो, वर्तमान काल के बारे में बात कर रहे हो, तो आप कौन से शब्द यूज कर सकते हो, उनका मतलब क्या होता है, क्योंकि मतलब नहीं पता होगा तो किस वाक्य में कौन सा वर्ड यूज करेंगे, यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाएगी, है ना। तो प्रेजेंट का वाक्य बोल रहे हैं तो कौन सा वाक्य बोल रहे हैं, कौन से शब्द इस्तेमाल होने हैं, उनका मतलब क्या होता है और सबसे ज़रूरी उनका इस्तेमाल कैसे किया जाता है, कुछ रूल्स होते हैं क्या, ये सब कुछ आज की क्लास में पढ़ेंगे, सबके बारे में, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर तीनों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं सबसे पहले शब्द को जो कि है मे, एम ए वाई मे, जिसका मतलब जो है आपको सकता है, सकता हूँ, सकते हो करके इस्तेमाल किया जाता है। और इसका इस्तेमाल आप ऐसे वाक्यों में करते हैं। एक एक बात का ख्याल आपको रखना पड़ेगा कि मे का जो इस्तेमाल है वो कैसे वाक्यों में करते हैं। एक वाक्य जो परमिशन वाले या रिक्वेस्ट वाले होते हैं वहां पर मे का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, मे आई हेल्प यू, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, मे आई हेल्प यू. अगला शब्द है हैव। याद रखिए बात प्रेजेंट वाले वाक्यों की हो रही है। हैव की बात करते हैं जिसका मतलब होता है पास है या चुका हूं, दोनों ही मतलब तरीकों से ये इस्तेमाल होता है। जैसे मेरे पास एक बुक है, आई हैव अ बुक, मेरे पास एक बुक है, आई हैव अ बुक. मैं खा चुका हूं, खा यहां पर जो है गायब है, मैं खा चुका हूं, आई हैव ईटन, मैं खा चुका हूं, I have eaten. Hey everyone, welcome to Be Banker spoken English class. स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज की क्लास में हम लोग पढ़ रहे हैं कुछ ऐसे शब्दों का कलेक्शन जो आपको हेल्प करते हैं प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर में से कोई सा भी वाक्य आप बोल रहे हो, आपको आ, ये इन्हीं वाक्यों का इस्तेमाल करना हो। प्रेजेंट का कर, कर रहे हो अगर इस्तेमाल प्रेजेंट वाले वाक्य का तो सेट ऑफ वर्ड्स है उनका यूज करेंगे, पास्ट में सेट ऑफ वर्ड्स है उनका यूज करेंगे। फ्यूचर के लिए अलग सेट ऑफ वर्ड्स है उनका यूज करेंगे, ठीक है। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते वक्त मैं बता दूं कि प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश का जो बैच है वो ऐप पर कराया जा रहा है। दो महीने की कोर्स है, छः महीने की वैलिडिटी है और इस कोर्स को आप इजीली कर सकते हैं। आपको इस नोट्स वगैरह, होमवर्क वगैरह सब कुछ मिल जाता है, तो ज़रूर से इस कोर्स को कर लें। ऐप को गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के इंस्टॉल कर सकते हैं, डाउनलोड करके अपनी फ़ोन पर इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके आगे कोई दिक्कत अगर महसूस हो तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं सुबह दस से शाम के छः तक। फ्री क्लास से संबंधित या ई बुक से संबंधित परेशानी या चाहिए अगर ई बुक या फ्री क्लास तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं सुबह दस से शाम के छः तक। बढ़ते हैं आगे और बता दूं कि ई बुक्स अगर आपको चाहिए तो इस वेबसाइट पर जाकर के आप इजीली ई बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं। ई बुक्स को अपने फ़ोन पर डाउनलोड किया जाता है तो मेक श्योर करें कि पेमेंट होने के बाद आप ई बुक्स को अपने फ़ोन पर डाउनलोड कर लें। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगले शब्द की जो यूज होगा प्रेजेंट में, दैट इज सकता हूं, सकता है, सकते हैं। कैन इसके जगह पर यूज होता है और कैन जो है वो क्षमता को दिखाता है, एबिलिटी को दिखाता है। जैसे आप कहते हैं मैं ये कर सकता हूँ, आई कैन डू इट, मैं ये कर सकता हूँ, I can do it, I can do this, जो भी आप कह लें, आई कैन डू दिस, मैं ये कर सकता हूँ, आई कैन डू दिस. तो यहाँ पर कैन का इस्तेमाल हम लोग करते हैं। क्षमता दिखाने वाले वाक्यों में कैन का यूज किया जाता है, इसको याद रखेंगे। अगला शब्द है एम, जिसका मतलब होता है हूं। क्या मतलब होता है? हूं। जैसे मैं एक शिक्षक हूं, आई एम अ टीचर, मैं एक शिक्षक हूं, आई एम अ टीचर। बढ़ते हैं आगे, मैं पढ़ रहा हूं, आई एम स्टडिंग। ये अलग यूज है एम का, राइट, ये अलग यूज है एम का। मैं पढ़ रहा हूं, आई एम स्टडिंग। अगला शब्द है हैव बीन, जहां पर मतलब होता है ता आ रहा हूं। क्या मतलब होता है? ता आ रहा हूं। हैव बीन का यूज करते हैं, जैसे मैं काम करता आ रहा हूं, आई हैव बीन वर्किंग। मैं काम करता आ रहा हूं, आई हैव बीन वर्किंग। अगला शब्द है माइट, जिसका मतलब होता है शायद सकता हूं। क्या मतलब होता है? शायद सकता हूं। ठीक है, जैसे कैसे यूज करेंगे, मैं शायद बीमार पड़ सकता हूं, आई माइट गेट सिक। मैं शायद बीमार पड़ सकता हूं, आई माइट गेट सिक। बढ़ते हैं आगे अगले शब्द की ओर, जो है मस्ट, जिसका मतलब होता है अवश्य चाहिए। क्या मतलब होता है? अवश्य चाहिए। मुझे उनकी मद, मुझे अवश्य उनकी मदद करनी चाहिए, आई मस्ट हेल्प देम। मुझे अवश्य उनकी मदद करनी चाहिए, आई मस्ट हेल्प देम। बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अगले शब्द की, जो कि है हैव टू। क्या है? हैव टू।
जिसका मतलब होता है ना है या ना पड़ता है। दोनों में से कोई भी अगर आप वाक्य में यूज कर रहे हो तो उसकी उसी सेम वाक्य की जब आप मतलब इंग्लिश कन्वर्ट करोगे तो आपको ना है मतलब आपको ना है ना पड़ता के बदले में हैव टू का यूज करना पड़ेगा। जैसे मुझे जाना है या मुझे जाना पड़ता है, आई हैव टू गो, मुझे जाना है या मुझे जाना पड़ता है, आई हैव टू गो। अगला शब्द है शुड, जिसका मतलब होता है चाहिए। क्या मतलब होता है? इस शब्द का मतलब होता है चाहिए। जैसे मुझे कड़ी मेहनत करनी चाहिए, आई शुड वर्क हार्ड। मुझे कड़ी मेहनत करनी चाहिए, आई शुड वर्क हार्ड। अब बात करते हैं कि अगर वाक्य आपका जो है वो पास्ट का हो, पास्ट टाइम का हो, यानी कि भूतकाल वाले वाक्यों के लिए कौन सा सेट ऑफ वर्ड्स है जिसको आपको हमेशा रेडी रखना है यूज करने के लिए। शुरू करते हैं भूतकाल वाले वर्ड्स के बारे में बात। ये है वॉज, सबसे पहला वर्ड वॉज, जिसका मतलब होता है था या थी। वाक्य के अंत में देखने को मिलेगा आपको, तो आपको वॉज का यूज करना है। जैसे मैं एक व्यापारी था, आई वॉज अ बिजनेसमैन। मैं एक व्यापारी था, आई वॉज अ बिजनेसमैन। मैं काम कर रहा था, आई वॉज वर्किंग। इस तरीके के भी वाक्य दिखेंगे, ठीक है। मैं काम कर रहा था, आई वॉज वर्किंग। इसके बाद आपको मिलेगा कुड, जिसका जो इस्तेमाल होता है सका या पाया। अगर वाक्य के एंड में यूज हो रहा है तो इंग्लिश में कुड का यूज करेंगे। जैसे मैं नहीं जा सका, आई कुड नॉट गो। मैं नहीं जा पाया, आई कुड नॉट गो। दोनों ही जगहों पर कुड का यूज करेंगे क्योंकि बात कर रहे हैं पास्ट वाले वाक्यों की। मैं नहीं जा सका, मैं नहीं जा पाया, I could not go. Had अगला शब्द है जिसका मतलब होता है पास था। वन इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये एक मतलब है इसका, एक और मतलब होता है वो मैं बताऊंगी आगे। हैड का जो पहला मतलब है वो होता है पास था। जैसे मेरे पास एक कार था, आई हैड अ कार। मेरे पास एक कार था, आई हैड अ कार। दूसरा मतलब होता है चुका था। क्या दिखेगा वाक्य में? चुका था। तो मैं पढ़ाई कर चुका था, आई हैड स्टडीड। मैं पढ़ाई कर चुका था, आई हैड स्टडीड। बढ़ते हैं आगे। हैड बीन, हैड के साथ बीन का प्रयोग मतलब निकल करके आता है आ रहा था। क्या मतलब निकल करके आता है? आ रहा था। जैसे वह पढ़ता आ रहा था, ही हैड बीन स्टडिंग। वह पढ़ता आ रहा था, he had been studying. Had to का यूज भी सीख लेते हैं, जो मतलब बनता है ना था या ना पड़ा। क्या मतलब होता है? ना था या ना पड़ा। जैसे मुझे पढ़ना था या मुझे जाना पड़ा।
है ना। मुझे पढ़ना था तो आई हैड टू स्टडी, मुझे जाना पड़ा I had to go, right. इस तरीके से इसका यूज किया जाएगा। अगला शब्द है डिड, जिसका मतलब होता है क्या या। जैसे क्या मैं वहां गया, डिड आई गो देयर। क्या मैं वहां गया, डिड आई गो देयर। बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं भविष्य काल की, यानी कि फ्यूचर वाले वाक्यों की बात करते हैं। मतलब ऐसा वाक्य जो फ्यूचर का आप बोल रहे हो उसके बाद उसके लिए क्या सेट ऑफ वर्ड्स है आपके पास जिसका यूज आप कर सकते हो और इजीली फ्यूचर वाले अपने वाक्यों को जो भी आप बोल रहे हो उसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे गा, गे, गी अगर किसी भी वाक्य के एंड में यूज हो रहा है तो उसकी इंग्लिश में सबसे पहले तो ये समझ जाइए कि ये वाक्य जो है वो फ्यूचर वाला वाक्य है और उसकी इंग्लिश कन्वर्ट करते वक्त आपको विल का यूज करना है। किसका यूज करना है? विल का यूज करना है। क्या मैं पढ़ाई करूंगा? मैं पढ़ाई करूंगा, कैसे ये वाक्य बनेगा? मैं पढ़ाई करूंगा, I will study, I will study. यहीं पर हो जाता आ, क्या मैं पढ़ाई करूंगा, विल आई स्टडी, राइट। ये इसका इंटरोगेटिव यूज हो गया। चलिए, विल बी यानी कि रहा हूंगा, विल बी रहा हूंगा, मैं पढ़ रहा हूंगा, I will be studying, I will be studying, पढ़, पढ़, मैं पढ़ रहा हूंगा, आई विल बी स्टडिंग। अगला है विल हैव, विल के साथ हैव का प्रयोग, जिसका मतलब निकला चुका हूंगा। क्या मतलब निकला? चुका हूंगा। मैं पढ़ चुका हूंगा, आई विल हैव स्टडीड। मैं पढ़ चुका हूंगा, आई विल हैव स्टडीड. ना होगा, अगला है, अगर वाक्य के एंड में यूज कर रहे हैं ना होगा, इंग्लिश में यूज करेंगे will have to, will have to. मुझे जाना होगा, I will have to go. मुझे जाना होगा, I will have to go. अगला शब्द है विल बी एबल टू। क्या है? विल बी एबल टू, पाऊंगा, सकूंगा, दोनों ही तरीके से यूज हो जाएगा। जैसे मैं नहीं जा पाऊंगा या मैं नहीं जा सकूंगा। देखिए वाक्य तो वही है ना, आप मतलब, मतलब बोलने का तरीका बस थोड़ा डिफर हो जाता है। मैं किसी और तरीके से बोलती होंगी, आप किसी और तरीके से बोलते होंगे, राइट। मैं नहीं जा पाऊंगा, मैं नहीं जा सकूंगा, I will not to be able to go, I will not to be able to go. अगला शब्द है वुड, जिसका इस्तेमाल गा, गे, गी तीनों के तरह पर कर सकते हैं, जगह पर कर सकते हैं, लेकिन इनको यूज करने का एक स्पेशल केस है, दैट इज कि आप इनको ऐसे वाक्यों में यूज करते हैं वुड को जो कि पा मतलब आ, पास्ट में कहे जा रहे हैं, फ्यूचर से रिलेटेड वाले। जैसे मैं परीक्षा पास कर लूँगा, I would pass the exam. मैं परीक्षा पास कर लूँगा, I would pass the exam, right. तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने सीखे सेट ऑफ वर्ड्स किसके लिए, फ्यूचर के लिए भी सीखे, पा, हमने पास्ट के लिए भी सीखे, हमने प्रेजेंट के लिए भी सीखे। तो अब हमारे पास चाहे हम बात प्रेजेंट वाले वाक्यों की कर रहे हो, चाहे फ्यूचर वाले वाक्यों की कर रहे हो या पास्ट वाले वाक्यों की कर रहे हो, हमारे पास सेट ऑफ वर्ड्स है अलग अलग इन तीनों के लिए, जिनका हमें पता है कि किनका इस्तेमाल हमें प्रेजेंट में करना है, किनका पास्ट में करना है, किनका फ्यूचर में करना है। तो अब जब आपके पास कलेक्शन होंगे वर्ड्स की तो आप इजीली अंग्रेजी बोल पाओगे और अंग्रेजी बोलते वक्त घबराहट जैसा महसूस आपको नहीं होगा। चलिए अब बात करते हैं कि ऐप पर आपको अगर अपने आप को रजिस्टर करना है तो वो कैसे करेंगे। ऐप को सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के बी बैंकर इंग्लिश ऐप को आप डाउनलोड करके अपनी फ़ोन पर इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद आपको इसमें अपना रजिस्ट्रेशन करना है, जिसमें आप पहले क्लिक करेंगे रजिस्टर नाउ को। रजिस्टर नाउ को क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन आएगा अपना नाम डालने का, अपना मोबाइल नंबर डालने का, अपना ईमेल आईडी डालने का और एक पासवर्ड सेट करना है आपको छः डिजिट का आसान सा पासवर्ड सेट करिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, ऐसा जस्ट एग्जाम्पल है। ये सेट करने का आपको एग्जाम मतलब आपको सेट करना है। उसके बाद आपको रजिस्टर बटन पर क्लिक करना है, जिसके साथ ही ये आप रजिस्टर हो जाएंगे हमारी ऐप पर। उसके बाद आपको कोर्सेज को क्लिक करना है। फिर ये रिकॉर्डेड क्लास बैच की क्लास है, रिकॉर्डेड क्लासेस की बैच है ये, तो आपको रिकॉर्डेड क्लास पर क्लिक करना है। फिर व्यू नाउ पर क्लिक करना है, उसके बाद क्लासेस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने जो है एक लिस्ट खुल जाएगी, पी क्लास वन से लेकर के पी क्लास सिक्सटी तक, सिक्स जीरो सिक्सटी तक आपके पास पूरी क्लास की लिस्ट खुल जाएगी, जहां पर आपको हर क्लास के सामने अनलॉक नाउ लिखा हुआ दिखेगा। आपको view now, unlock now class one वाला क्लिक करना है और उसके बाद आपको ये वाला पेज खुलेगा जहां पर कूपन को क्लिक करना है, जिससे आपका टू फोर नाइन नाइन का जो प्राइस है वो घट करके टू नाइन नाइन हो जाएगा। फिर आप उसको सब्सक्राइब करोगे, फिर आप पेमेंट पेज पर पहुंचोगे और यहाँ पर कोई सा भी online payment method, Google Pay, PhonePe, Paytm, MobiKwik, Freecharge, credit card, debit card, net banking, कोई सा भी पेमेंट मेथड का इस्तेमाल करके आप पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट सक्सेसफुल हो जाने पर आपका एडमिशन हो जाएगा और हर वो क्लास जो अब तक आपको अनलॉक नाउ दिख रही थी अब start now, start now, start now दिखेगी। इसके बाद आपको उस क्लास के पीडीएफ के लिए व्यू नाउ के सेक्शन पर जाना होगा। क्लास पीडीएफ के सेक्शन में जा करके व्यू नाउ को क्लिक करके उस क्लास के पीडीएफ को आप देख सकते हो और आसानी से अपने क्लास को पढ़ सकते हो, उसके नोट्स बना सकते हो, होमवर्क बनाया है तो होमवर्क चेक कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आपके लिए ओपन हो जाएंगी। इसके अलावा भी कोई दिक्कत आती है तो ये नंबर है आपके पास, आप सुबह दस से शाम के छः तक में कभी भी इस पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। समय का खासा ध्यान रखेंगे, हर किसी का समय इंपॉर्टेंट होता है, तो मेक श्योर आप सुबह दस से शाम के छः बजे तक का ख्याल रखें समय का। इसके अलावा फ्री क्लासेस संबंधित जानकारी के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप कर देंगे। हमारी ई बुक्स लेने के लिए ये वाली वेबसाइट पर जा सकते हैं, जहां पर आपको ग्रामर की, वोकैबुलरी की, टेंसेस की, मिनी स्पोकन की, बेसिक प्लस की ये सारी ई बुक्स अवेलेबल हैं। पेमेंट करने के बाद इन ई बुक्स को आपको अपने मोबाइल पर डाउनलोड करना होता है, इस बात का खासा ख्याल रखेंगे, राइट। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, बी बैंकर इंग्लिश क्लासेस के नाम से टेलीग्राम पर चैनल आपको दिखेगा, वहां पर आपको आ, ये वाला लिंक नहीं तो ये वाला नंबर पहुंचाएगा, नहीं तो सिंपली अगर आप लिखेंगे बी बैंकर इंग्लिश क्लासेस तो आपको मिल जाएगा। वही सत्रह अठारह हज़ार के लगभग सब्सक्राइबर्स हैं, तो मेक श्योर करें कि आप ऑफिशियल चैनल को ही ज्वाइन करें। मेरे नाम का कोई चैनल नहीं है, मैं हर रोज़ बताती हूँ, तो प्लीज़ मेरे नाम से संबंधित किसी भी चैनल को आप सब्सक्राइब ना करें, वहाँ पर आपके साथ मतलब गलत हो सकता है, आपको धोखा दिया जा सकता है वगैरह वगैरह, तो कंप्लेंट्स आती हैं कई बार, तो आप जो है डबल श्योर हो जाएं उसके बाद ही आप जो है, क्योंकि मैं अपने खुद से बता रही हूँ क्लास में कि भाई आपको इसको ज्वाइन करना है, उसको नहीं ज्वाइन करना है, राइट। तो इसका ख्याल आपको रखना होगा। तो चलिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप देख रहे हैं B banker spoken English class, और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching, stay tune to Be Banker spoken English class.